हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं Loki season 1 episode 6 के बारे में। एपिसोड 5 में हमने देखा था कि कैसे लोकी और सेल्वी दोनों भर्ड में चले जाते हैं। उसके बाद सेल्वी सोचती है कि भर्ड के पार टाइम की एंड में शायद कोई मिल सकता है जिसने ये सब क्रिएट किया है, इसलिए वो दोनों मिलकर आलोएत को अपने कंट्रोल में लाते हैं और उन्हें आलोएत के अंदर एक रास्ता मिलता है जहाँ पर उन्हें एक बड़ा सा घर दिखता है और यहीं पर एपिसोड 5 खत्म हुआ था। एपिसोड 6 की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि लोकी और सेल्वी दोनों एक सुनसान जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर सिर्फ एक बड़ा सा घर था। उसके अंदर जाने के बाद मिस मिनट्स उन्हें वहां पर मिलती है जो उन्हें कहती है कि ओ मतलब जिसने ये सब बनाया है उसने ऑफर दिया है कि वो दोनों जैसे भी चाहे अपने जिंदगी जी सकते हैं। अगर लोकी को न्यूयॉर्क वाले फाइट में सारे एवेंजर्स को हराना है तो वो भी हो सकता है, या फिर उनके हिसाब से जो चाहे उन्हें मिल सकता है, या फिर अगर दो लोकी मतलब लोकी और सेल्वी अगर चाहे तो दोनों एक यूनिवर्स में साथ रह सकते हैं। उसके बाद मिस मिनट्स वहां से चली जाती है। उसके बाद उन दोनों को वहां पर एक आदमी मिलता है जो ये सब कर रहा था और उसका नाम है ही हु रिमेन्स। उसे और भी बहुत सारे नाम से बुलाया जाता है। वहाँ पर हंटर बी फिफ्टीन को टीवीए की हंटर्स ढूंढ रहे थे, लेकिन हंटर बी फिफ्टीन साल 2018 अर्थ पर चली जाती है और उसके पीछे पीछे जो हंटर्स जाते हैं वो सब देखते हैं कि जज रावोना वहाँ पर एक नॉर्मल इंसान बनकर एक स्कूल में काम कर रही है। वहाँ पर मोबियस टीवीए वापस चला जाता है रावोना के पास और रावोना कहीं पर जा रही थी। मोबियस कहता है कि दोनों मिलकर सबको बता देते हैं कि टीवीए सबको झूठ बोल रहा है, लेकिन रावोना कहती है कि इसे जिसने भी बनाया होगा मतलब टीवीए और टाइमलाइन ये सब चीजें उसने सोच समझ कर बनाया होगा, इसे तबाह करना ठीक नहीं होगा। और उसके बाद वो एक पोर्टल ओपन करके कहीं पर चली जाती है। वहाँ पर लोकी और सेल्वी ही हु रिमेन्स से मिलते हैं और उसे मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो उसे जितने भी मारने की कोशिश करते हैं उसे मार नहीं पाते। और वो कहता है कि वो सारी चीजें कंट्रोल करता है, इसलिए आगे क्या होने वाला है उसे सब कुछ पहले से पता होता है। लेकिन लोकी और सेल्वी दोनों उस पर यकीन नहीं कर पाते क्योंकि शायद वो झूठ भी बोल सकता है। उसके बाद वो समझाता है कि बहुत सालों पहले मतलब टीवीए बनने से भी पहले ही हु रिमेन्स की अर्थ पर रहने वाला एक साइंटिस्ट वेरिएंट ढूंढ लेता है कि और भी बहुत सारे यूनिवर्स है जिसमें उनकी एक वेरिएंट रहता है। उसी तरह दूसरी यूनिवर्स की वेरिएंट भी इसके बारे में जानने लगे और एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करने लगे और एक दूसरे की नॉलेज और टेक्नोलॉजी शेयर करने लगे और ज्यादा इम्प्रूव करने लगे। कुछ वेरिएंट्स अच्छे थे लेकिन कुछ वेरिएंट्स अच्छे नहीं थे। वो सिर्फ दूसरे यूनिवर्स के ऊपर अटैक करके उनके ऊपर राज करना चाहते थे। इसकी वजह से सारे यूनिवर्स के बीच वार होने लगा। लेकिन इस तबाही की वजह से एक मॉन्स्टर भी जन्मा जो टाइम और स्पेस दोनों को निगल सकता है और वो है आलोएथ। उसके बाद ही हु रिमेन्स आलोएथ को अपने बस में किया और अपनी यूनिवर्स की टाइमलाइन को अलग कर दिया, जिसकी वजह से वो मल्टीवर्स वार से बच गया और अब सिर्फ उसे वो टाइमलाइन को सुरक्षित रखना था, जिसके लिए उसने टीवीए बनाया। इसके बाद वो कहता है कि उनके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ये है कि वो उसे मार दे, जिसकी वजह से टाइमलाइन डिस्ट्रॉय हो जाएगा और उसके बाद उसकी और भी कई सारे वेरिएंट्स दूसरे यूनिवर्स से आ जाएंगे उनके ऊपर अटैक करने के लिए। या फिर सेकेंड ऑप्शन है उसकी जगह पर बैठकर राज करना और टाइमलाइन जैसे चल रहा है चलने दे और उसे सुरक्षित रखे। सेल्वी कहती है कि उसे उसकी बातों पर भरोसा नहीं है और उसे मार देते हैं, लेकिन लोकी कहता है कि अगर उसके बातें सच निकला और मल्टीवर्स वार स्टार्ट हो गया तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। लोकी उसे बचाना चाहता था और सेल्वी उसे मारना चाहती थी, इसलिए सेल्वी लोकी को एक पोर्टल ओपन करके टीवी के ऑफिस में भेज देती है और वो ही हु रिमेन्स को मार देती है। उसके बाद टाइमलाइन डिस्ट्रॉय होने लगती है, लेकिन लोकी जब टीवी में मोबियस से मिलता है तो उसे वहाँ पर कोई भी पहचान नहीं पाता, क्योंकि सेल्वी उसे किसी दूसरी यूनिवर्स की टीवी में भेज दिया था। और यहीं पर एपिसोड सिक्स खत्म होती है और यहीं पर Loki season 1 खत्म होती है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।